नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे abhishekbachchan की लेटेस्ट मूवी जिसका नाम है दसवीं। तो उस मूवी का और आ, जो आज ही के दिन नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म में रिलीज़ हुआ है और जिसको डायरेक्ट किया है तुषार जलोटा। तो तुषार जलोटा हमारे श्रद्धेय मतलब संगीतकार अनूप जलोटा जी का सुपुत्र है और इससे पहले आप उन्होंने दो बॉलीवुड के दो बड़े प्रोजेक्ट में एज ए एटी काम भी कर चुके हैं, जिसमें से मैं बर्फ़ी और पद्मावत का नाम कह सकता हूँ। दोस्तों, abhishekbachchan की ये मूवी का ट्रेलर जब रिलीज़ हुआ उसको लेके बहुत ज़्यादा आप बोल सकते हो दर्शकों में एक आग्रह बना, क्योंकि abhishekbachchan का जो हरियाणवी जो एक्सेंट है, उनका जो बात करने का जो तरीका है वो काफ़ी पॉपुलर रहा। लेकिन ये फिल्म दसवीं वो कितना इसके ऊपर खरा उतरता है, abhishekbachchan का एक्टिंग कितना अच्छा उन्होंने की है, कहानी कैसा है नहीं है, सब डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए और अगर पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, दसवीं बेसिकली एक ऐसा पड़ाव होता है जिसको लांघना, जिसको पार करना आज के दिन में इंडिया में तो ज़रूरत बन चुकी है। अभी ये ज़रूरत जो है वो क्या नौकरी के लिए है या फिर शिक्षा की ज़रूरत जो है वो अपना आत्मसम्मान या अपना सोच विचार उसको बढ़ाने के लिए है। ये जो डिबेट है वो डिबेट इस फिल्म का जो है अहम मुद्दा है। यहाँ पे दिखाया जा रहा है एक प्रदेश है जिसको मतलब वो इमेजिनरी दिखाया गया है, तो उस प्रदेश की जो मुख्यमंत्री है वो खुद करप्टेड है और वो शिक्षा से ऊपर एक मॉल बनाने को, एक स्कूल के ऊपर एक मॉल बनाने को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं। तो इस कैरेक्टर का नाम है गंगाराम चौधरी और जिस कैरेक्टर को प्ले कर रहे हैं यहाँ पे abhishekbachchan। तो इस इंसान को एक करप्शन के लिए, एक मतलब टीचर एंट्रेंस एग्जाम में एक करप्शन के लिए इनका जो है एक जेल हो जाता है। अब जेल में जाने के बाद वो रियलाइज़ करता है कि जीवन में पढ़ाई लिखाई करना कितना ज़रूरी है। तो वो रियलाइजेशन के बाद वो ठान लेता है कि उसको दसवीं पास करना है और दसवीं पास करने का फ़ायदा ये भी है कि जेल के अंदर में आपको काम नहीं करना पड़ेगा, आपको पढ़ाई के लिए छूट या समय दिया जाएगा। अब इस जेल में जाके उनको मिलती है एक बहुत ही कड़ा, एक बहुत ही खड़ूस से टाइप का एक जेलर, जिस किरदार को यहाँ पे प्ले किया है यामी गौतम ने। और उनके साथ ही सह कलाकार जो है हमारे निमरत कौर, जो बेसिकली यहाँ पे गंगाराम चौधरी की पत्नी विमला देवी का कैरेक्टर प्ले कर रही है। अब गंगाराम चौधरी जेल के अंदर गए तो उनका जो वाइफ है वो बन गई है राज्य की सीएम, और कैसे वो सत्ता को संभाल रही है और गंगाराम चौधरी के साथ पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट क्या बनेगी उनकी, यही कहानी में दिखाया गया है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा कहानी है, अलग सा कहानी है। ऐसी कहानी के ऊपर, मुद्दों के ऊपर बॉलीवुड फिल्में जो है बहुत ही कम बनी है और रिसेंट टाइम में तो मुझे याद भी नहीं आ रहे।
अब इसकी पॉजिटिव क्या है? देखिए पॉजिटिव जो है मुझे सबसे जो बड़ा अच्छा लगा है कि इसका जो सोशल मैसेज है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग एंड काफ़ी बढ़िया है। देखिए एक होता है एक एक होता है कि आपका अकल और दूसरा होता है आपका ज्ञान, ये दोनों के बीच का अंतर क्या है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि इसका अंतर जो है वो है शिक्षा। शिक्षा आपको सिर्फ ऐसा नहीं है कि शिक्षा आपको नौकरी देने में सहायता करेगी, शिक्षा आपको एक चीज़ को समझने में और सही बुरा के अंदर में फैसला करने का भी क्षमता जो है वो देती है। इसलिए शिक्षा की प्रायोरिटी कोई भी राज्य में, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए या कोई भी लीडर के लिए सबसे बड़ा प्रायोरिटी होना चाहिए, वो ये फिल्म जो है वो दर्शाती है। तो इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में ये काफ़ी बढ़िया और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स है। अब अगर कहानी की और स्क्रीन प्ले की बात करें तो कहानी पहले ही मैं कह चुका हूँ कि काफ़ी अलग टाइप का कहानी है और इसका स्क्रीन प्ले भी काफ़ी एकदम आप बोलते हैं तो सॉलिड है, जहाँ पे दो घंटे का ही रन टाइम है और उसके अंदर में बहुत कुछ दिखाया गया है। उसके अंदर में एक छोटा सा पोर्शन है जो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा है कि इतिहास की शिक्षा जब आप ले रहे हो तो वहाँ पे एक छोटा सा कोटेशन जो है वो कोटेशन मैं यहाँ पे कोट करना चाहूँगा कि इतिहास को ना समझने वाला खुद एक दिन इतिहास बन जाता है। तो इस जो ये जो थीम है, ये जो लाइन है, इसके ऊपर उसका उनका जो जेल के अंदर में पढ़ाई लिखाई का जो पूरा जो सेगमेंट दिखाया गया है वो डिपेंड करता है। जहाँ पे वो बैठ के जब वो पढ़ाई कर रहे हैं, जब वो नेताजी के बारे में पढ़ रहे हैं, गांधी जी के बारे में पढ़ रहे हैं, जब वो चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हर किरदार के साथ खुद जाके मिल रहे हैं अपने इमेजिनेशन वर्ल्ड में, और जहाँ पे जाके वो उनसे मिल रहे हैं और उनसे सीख रहे हैं। ऐसे ही करते जब वो अपना मान लीजिए गणित या फिर अपना अपना जो साइंस, ये सारे सब्जेक्ट जो सीखता है तो वो सब्जेक्ट की रूट में जाके वो सीख रहा है। तो ये तरीका जो दिखाया गया वो बहुत ही अनोखा दिखाया गया है। तो ये बच्चों के लिए, स्टूडेंट के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। अब बात करते हैं एक्टिंग की, तो देखिए लाजवाब एक्टिंग किया है abhishekbachchan ने, बहुत ही बढ़िया मुझे लगा है उनका एक्टिंग। और इसका इतना मतलब आप बोल सकते हो हरियाणवी एक्सेंट को इतना बढ़िया उन्होंने इसमें उतारा है कि उन लग रहे हैं कि वो हरियाणवी है। मतलब उनका बात करने का तरीका, उनका देखने का तरीका, ऐसे पगड़ी पहन के उसका खड़ा होने का तरीका, हर जगह से। और इस मैं कह सकता हूँ कि रिसेंट टाइम के अंदर में पिछले दो तीन साल में abhishekbachchan and Bobby Deol is getting their due respect in terms of Bollywood movies. तो ये बहुत ही बढ़िया उन्होंने काम किया इसके अंदर में। और एक किरदार मैं कहूँगा कि बहुत ही बढ़िया मुझे लगा है, वो है यामी गौतम का। यामी गौतम भी इसके अंदर में काफ़ी बढ़िया काम किया एज ए जेलर, और उसके साथ में उनके लाइफ में मतलब उनके किरदार में बहुत सारे शेड्स भी है, ऊपर से बहुत सख्त है लेकिन अंदर से काफ़ी नरम है। तो ये जो कॉन्ट्रास्टिंग वाला चीज़ वो इसके अंदर में दिखाया गया। और बाकी किरदार लगभग सारे ठीक ही है। लेकिन एक चीज़ कहूँगा, निमरत कौर की जो किरदार है वो मुझे थोड़ा ओवर द टॉप दिखे, थोड़ा उनका जो एक्टिंग है वो ओवर द टॉप मुझे लगा। अब दो बात करेंगे इस फिल्म की नेगेटिव की। तो फिल्म की नेगेटिव जो मुझे पहला लगा कि उसका पहला जो गाना है, जो जेल के अंदर में वो जाते ही मतलब गंगाराम चौधरी को जिस तरीके से welcome किया जाता है, तो वो वाला पोर्शन में एक गाना है, वो गाना मुझे थोड़ा फोर्स फिट लगा है गाने में। और दो आ, कहानी में हम बोल सकते हो दो मिसिंग लिंक है। एक जो है विमला देवी क्यों गंगाराम चौधरी के साथ दुश्मनी करता है, ये चीज़ को दिखाया नहीं गया है, तो डायरेक्टली दिखाया गया कि वो दुश्मन बन चुकी है। और दूसरा जो है कि गंगाराम चौधरी जेल पे जो जा रहे थे उसके पीछे का स्कैम क्या है, अगर थोड़ा उसको दिखाते तो शायद जो है दर्शकों को कनेक्ट करने में आसानी होती। तो ये परिवार के साथ बैठ के देखने वाली फिल्म है, तो इसके अंदर में आपको परिवार को देने के लिए शिक्षा भी मिलेगा, पारिवारिक बंधन जो है वो भी समझ आएगा और आपको शिक्षा की अहमियत क्या है वो भी इसके अंदर में समझ आएगा। तो मेरे लिए तो डेफिनेटली एक मस्ट वॉच मूवी है, आप ज़रूर इसको देखिए। और देखने के बाद कुछ भी अगर इस वीडियो से आपको अगर सही लगता है तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।